Hey guys, welcome back to my YouTube channel. जो मैंने प्रीवियस वीडियो क्रिएट करी थी slice card के बारे में, उस टाइम पर slice हमें variety of cashbacks and offers provide करता था। लाइक आईआरसीटीसी पे हमें कुछ डिस्काउंट मिलता था, मिंत्रा की शॉपिंग पर, स्विगी, जोमेटो, इक्सिगो, यहाँ सभी हमें काफ़ी अच्छा कैशबैक मिल जाता था। बट अभी रिसेंटली गवर्नमेंट की कुछ गाइडलाइंस चेंज हुई है एंड उसके कारण slice को अपना कार्ड बंद करना पड़ा है। सो थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2022 से आप सभी के कार्ड बंद हो गए होंगे एंड अभी इन्होंने इनका नया प्रोडक्ट लॉन्च करा है जिसमें तीन फीचर्स प्रोवाइड कर रहे हैं। सो slice अब जो जो फीचर्स प्रोवाइड करता है हम उन सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में डिटेल में देखेंगे। सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखेंगे, लाइक आपको कौन कौन सी कंडीशंस फुलफिल करनी पड़ती है। देन हम फीस एंड चार्जेस देखेंगे, लाइक आपको कौन कौन से फीस और चार्जेस पे करना पड़ते हैं। एंड लास्ट में हम इसके सारे ऑफर्स जो हमें अभी करंटली मिल रहे हैं, कौन कौन से फीचर्स प्रोवाइड कर रहा है, कौन कौन से इनके प्रोडक्ट्स है, सभी डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो गाइस, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So yeah let's start the video. So Slice एक डिजिटल लेंडिंग प्लेटफॉर्म है एंड इसने variety of N B F Cs and S B M bank के साथ अपने प्रोडक्ट्स लॉन्च करे हैं। जैसे कि आपको पता है slice के पास एज सच कुछ बैंकिंग लाइसेंस नहीं है, तो इनको N B F Cs and bank की ज़रूरत पड़ती है अपने प्रोडक्ट्स लॉन्च करने के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल ये इसमें slice mini करके प्रोवाइड करता है, which is a small bank account kind of thing. इसमें आपको अकाउंट के फीचर मिलते हैं, लाइक आप पैसा ऐड कर सकते हैं अपने यूपीआई, क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड को यूज करके। ये सिंपल बैंक अकाउंट जैसा है। Then second slice borrow, ये इनका एक लेंडिंग प्रोडक्ट है जहां पर आप लोन ले सकते हैं, सिंपल भाषा में अगर हम बोले तो, और उसको आपको रीपे करना पड़ता है एक महीने में या फिर आप उसकी बारह महीने की ईएमआई भी बनवा सकते हैं। एंड थर्ड slice UPI, ये सिंपल यूपीआई सिस्टम जैसा ही है जैसे हमें फोन पे या फिर भारत पे में मिलता है। इन सभी प्रोडक्ट्स को हम डिटेल में देखेंगे अभी आगे वीडियो में। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया से। सो, अगर आप slice के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी एकदम सिंपल एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट्स है। आपकी एज 18 इयर्स होनी चाहिए एंड सेकंड आपके पास एक वैलिड आधार कार्ड और पैन कार्ड होना चाहिए। अगर आप ये दोनों चीज़ें फुलफिल करते हैं तो आप इसके लिए सिंपली अप्लाई कर सकते हैं। अब चलते हैं हम इनके प्रोडक्ट्स के ऊपर, लाइक इनके प्रोडक्ट के फीचर्स क्या क्या है, हम वेबसाइट पर भी जाके इसको डिटेल में देखेंगे एंड मैं बेसिक इनका ओवरव्यू आपको दे देता हूँ। तो सबसे पहले इनका प्रोडक्ट है slice mini. ये एक सिंपल बैंक अकाउंट जैसा होता है। इसमें आपको क्या करना होता है, आपका क्रेडिट कार्ड हो गया, डेबिट कार्ड हो गया या फिर यूपीआई, इनको यूज करके आप इनके वॉलेट में पैसा ऐड कर सकते हैं। ऐसे similar variety of options available है आपके पास मार्केट में, जैसे अमेजॉन पे बैलेंस हो गया, फोन पे का वॉलेट हो गया, पेटीएम वॉलेट हो गया, ये सब सिमिलर प्रोडक्ट्स ही है। एंड इनको देखते हुए slice ने भी अपना प्रोडक्ट लॉन्च करा है। बाकी ये जो सारे प्रोडक्ट्स है मार्केट में, इनसे खाली एक ही चीज है इसमें बेटर, ये अप टू टू परसेंट का आपको कैशबैक देता है आपके सभी ट्रांजेक्शन्स के ऊपर। ऑल्दो अमेजॉन वगैरह भी कुछ कुछ आपको कैशबैक्स के ऑफर देते रहते हैं, बट जो इनका पुराना slice card आता था उससे इन्होंने यही चीज़ ली है। सेकंड, slice सुपर यूपीआई, ये इनका सेकंड प्रोडक्ट है। ये बेसिक यूपीआई प्रोडक्ट ही है इनका, जिसके थ्रू आप पेमेंट्स कर सकते हैं। जैसे कि हमारे सारे यूपीआई के लिए हमें एक यूज़र नेम दिया जाता है, तो इन्होंने इसको थोड़ा सा चेंज करा है। इन्होंने थोड़ा इसको कूल बनाने के लिए एंड आईडीज दिए हैं। लाइक आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस तरीके से आपके एंड आईडीज होते हैं। And third is slice borrow. ये बेसिकली इनका लैंडिंग प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू आप एक लोन ले सकते हैं एंड उस लोन को आप एक महीने में पे करते हैं तो आपको कुछ भी इंटरेस्ट नहीं पे करना पड़ता है। बट अगर आप उसकी ईएमआई में कन्वर्ट करवा देते हैं उसको 12 महीने की, तो इसके साथ आपको इसमें 36% पर एनम का इंटरेस्ट पे करना पड़ता है। बाकी सारी चीज़ें हम इसकी वेबसाइट पर चल के देख लेते हैं एक बार। सो गाइस, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मैंने slice की वेबसाइट को ओपन करा है। यहाँ पर इन्होंने लिखा है the simplest way to pay. नीचे हम जाते हैं तो इन्होंने यहाँ पर इनका फर्स्ट प्रोडक्ट बताया है, the most seamless UPI experience. आप सिंपली अपने यूपीआई पेमेंट्स कर सकते हैं। बाकी ये सेकंड प्रोडक्ट है इनका slice borrow, the most flexible way to borrow, get up to 5 lakh in just a few clicks, you can repay across 12 months और repay early to save interest. जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप एक महीने में पे कर देते हैं तो आपको कुछ भी इंटरेस्ट नहीं पे करना पड़ता है। बट अगर आप 12 मंथ्स की ईएमआई में उसको कन्वर्ट करते हैं तो उस पर कुछ इंटरेस्ट ये लोग चार्ज करते हैं। एंड आपको लोन कितने का मिलेगा ये आपकी परचेसिंग पावर पर डिफाइंड होता है। लाइक परचेसिंग पावर ये वेराइटी ऑफ चीज़ों पर कैलकुलेट करते हैं। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने इसका स्क्रीनशॉट यहाँ पर दिया हुआ है। Purchase power is an estimated amount you may borrow from Slice and is determined based on variety of factors such as credit profile. आपकी क्रेडिट प्रोफाइल कैसी है, आपने जो भी लोन्स लिए प्रीवियसली उसको आप टाइम पर पे करते हैं कि नहीं। Second, age of Slice account, आप कितने टाइम से slice अकाउंट को यूज़ कर रहे हैं, आपकी जो भी पेमेंट हिस्ट्री है slice के साथ एंड जो भी आउटस्टैंडिंग ड्यूज़ होते हैं वो आप वो आप टाइम पर पे कर रहे हैं कि नहीं। ये सारी चीज़ों से एस्टिमेट होता है आपकी परचेसिंग पावर कितनी होगी और आपको लोन कितने का मिलेगा। यहाँ पर हम इंटरेस्ट से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। अगर आप टाइम पर पेमेंट कर देते हैं तो आपको कुछ भी इंटरेस्ट नहीं पे करना पड़ता है, बट जब भी यहाँ पर सर्विस चार्ज आपको पे करना पड़ेगा जब भी आप इसका लोन ले रहे हैं तो। सो, आप सर्विस चार्ज के यहाँ पर सारे चार्जेस देख सकते हैं। बाकी अगर आप 12 महीने की ईएमआई में कन्वर्ट करते हैं तो आपको 36% पर एनम का इंटरेस्ट रेट पे करना पड़ेगा। एंड अगर आप अपनी ईएमआई को टाइम पर नहीं पे कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर पेनल्टी चार्जेस लगेंगे, जो कि आप स्क्रीन पर क्लियरली देख सकते हैं। इसलिए अगर आप इनका बोरो फीचर यूज़ कर रहे हैं तो आप मेक श्योर करें कि आप लोन जल्दी से पे कर दीजिए एंड मार्केट में थोड़ा रिसर्च कीजिए, क्योंकि इससे बहुत ज़्यादा बेटर आपको इंटरेस्ट मिल जाएंगे। लाइक 13-14% में बहुत सारे बैंक्स आपको लोन्स प्रोवाइड करते हैं। सो इसको यूज़ करने की जगह पर आप बैंक्स पर जा सकते हैं। एंड मैं यहाँ पर वेबसाइट के होम पेज पर वापस आ गया हूँ। अगर हम नीचे देखते हैं तो यहाँ थर्ड प्रोडक्ट है इनका slice mini. ये आपके नॉर्मल वॉलेट या फिर बैंक अकाउंट जैसा आप इसको कंसिडर कर सकते हैं, बट इसमें एडेड फीचर ये है कि आपको अप टू 2% के रिवॉर्ड्स मिल जाते हैं आपकी सारी स्पेंड्स के ऊपर। अब एक बार चल के इसके बैंकिंग पार्टनर्स और जो भी एन के साथ इसने पार्टनरशिप करी है वो देख लेते हैं। सो बेसिकली ये सारी इसकी एनबीएफसी पार्टनर्स है जिनके साथ कोलैबोरेट करके इसने अपना प्रोडक्ट लॉन्च करा है। बाकी अगर बैंकिंग पार्टनर की बात करें तो इसने एसबीएम बैंक के साथ अपना प्रोडक्ट यहाँ पर लॉन्च करा है। मैंने मेजोरिटी सारी चीज़ें कवर करी है इस वीडियो में एंड इसके बाद भी आपके कुछ डाउट्स रह जाते हैं तो आप मुझे डेफिनेटली कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं सभी कमेंट्स को जल्दी से जल्दी आंसर करने का ट्राई करूंगा। बाकी मैं अगर मेरा पर्सनली पॉइंट ऑफ व्यू बताऊं तो इसका बोरो फीचर मुझे इतना पसंद नहीं है क्योंकि मार्केट में आपको इससे बेटर रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। एंड यूपीआई की बात करें तो हमारा इजीली फ़ोन पे, पेटीएम एंड भारत पे के थ्रू ऑलरेडी काम चल रहा है, तो हमें कोई नई यूपीआई ऐप की ज़रूरत नहीं है एज सच। एंड थर्ड, इनका जो वॉलेट आता है वो भी कोई हमें इतना बड़ा बेनिफिट नहीं दे रहा है। ऑल्दो वो टू परसेंट का हमें कैशबैक या फिर रिवॉर्ड्स दे रहा है, बट ये सारी चीज़ें तो हमें अमेजॉन पे बैलेंस या फिर पेटीएम पर भी मिल जाती है, लाइक छोटे मोटे ऑफर्स। सो ये सारी चीज़ों को माइंड में रखकर आपको डिसाइड करना है वेदर आपको इसके लिए अप्लाई करना है कि नहीं। अगर आप सभी को ये वीडियो यूजफुल लगी हो देन डेफिनेटली इस वीडियो को लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। See you guys in the next video.